नमस्कार मैं हो दिवा बिहारी निउस में आपका स्वागत है आज 18 जुलाई दिन गुरवार खर्वक्यों बढ़ने से पहले एक नदर सुर्खियों पर बिहार में रेलवे किन सुविधाओं समेट अन्य चीजों से हटा जीस्टी बिहार के सभी जिलापदादिकारियों को सेक्षा विभाग से मिलेए निर्देश बिहार में एरपोर्ट, रेलवे, प्लेटफॉर्म और बस स्टैंड पर यात्रियों की होगी देंगुजार STAT 1224 के पेपर 2 का जारी हुआ आंसर की बिहार में थमा बारस का दौर अंतिन तारीक से पहले ITR फाइल नहीं किया है तो देना पड़ सकता है जुर्माना ICC की ताजा रैंकिंग में सुबमन गिल और यससवी जैसवाल को हुआ फाइदा अब चले भरते अब तक के 25 बरी खबलों के उद्विस्तार से महराश्च्र स्टीट एलेक्रिसिटी ट्रांस्मिसन कंपनी ने इंजिनियर के 784 पदों पर निकाली भरती महराश्च्र स्टीट एलेक्रिसिटी ट्रांस्मिसन कंपनी द्वारा भरती निकाली गई है यह भरती 784 पदों पर निकाली गई है इस भरती के तहत एक्जेक्यूटिव इंजीनियर, एडिस्नल एक्जेक्यूटिव इंजीनियर, डिप्टी एक्जेक्यूटिव इंजीनियर और असिस्टेंट इंजीनियर के पद भरे जाएंगे आविदन प्रेक्रियस शुरू है और आविदन करने के अंतिम तारीक 9 अगस्थ है हो कुमिद्वारिस के आधिकारिक वेबसाइट HTTPS++ महाटरान SCO.IN पर जाकर आविदन कर सकते हैं भरती से संबंदित सर्थिक और अधिक जानकारी के लिए आप इसके आधिकारिक वेबसर और अधिसूचना को जरूर देखें विहार में एयरपोर्ट, रेलवे प्लेटफॉर्म और बस स्टैंड पर यात्रियों की होगी देंगु जाँच विहार में डेंगु को लेकर लोगों को अलर्ट रहने की सलाह दी जा रही है साथ ही स्वास्विभाग भी अलर्ट मोड में है डेंगु के मरीजों की पहचान कर इनके समूचित इलाज की भी पूरी तयारी कर ली गई है मरीजों की पहचान एयरपूर्ट रेलवे प्लेटफॉर्म सहीत बस स्टैंड और अन्य जगों पर जाँच के जरीए की जाएगी बैठा के दोरान स्वास्विभाग के उच अधिकारियों ने कई और निर्ने लिये हैं इस दोरान राज स्वास्त समीती के राज सर्वेक्षन पदाधिकारी को एयरपूर्ट रेलवे और बस स्टैंड पर डैपिड रिस्पोंस टीम का गठन करने को कहा गया है जिससे यात्रियों में संभावित डेंगु मरीजों की जाँच की जा सके इसके लावे चिकित्सा महा विद्याले सदर अस्पताल और प्रखंड अस्तर के स्वास्त संस्थानों में डेंगु मरीजों के लिए बेड रखे जाएगा बिहार में रेलवे की इन सुविधाओं समेत अन्य चीजों से हटा जीस्टी रेलवे प्लेटफॉर्म पर अब राजस सरकार ने अपने अस्तर से लगने वाली जीस्टी को हटा दिया है प्लेटफॉर्म टिकेट के अलावे डूर मैट्री वेटिंग रूम क्लॉक रूम और बैटरी चालित वहन से भी जीस्टी हटा दिये गये हैं जिससे अब ये सुविधाएं लोगों को सस्ती परेंगी पहले प्लेटफॉर्म टिकेट खरीदने के लिए 10 रूपए देने होते थे इसमें 5 फीस्टी जीस्टी था जिससे हटाने पर प्लेटफॉर्म टिकेट में 1 रूपए की कट्रौती की जा सकती है इसके अलावे होस्टल में रहने वाले बच्चों के लिए राहत भरी खबर है यदि किसी चाथर पर प्रती वैक्ती 20,000 रूपए तक होस्टल सेवा फीस देने पड़ते हैं तो इन्हें जीस्टी में छूर दी जाएगी जीस्टी काउंसिल की वैठक में इस बात कर नर्णाय हुआ है जिसकी अध्यक्षता केंद्रिय मंत्री निर्मला सीता रमन कर रही थी इससे संबंधित अधिसूजनाभी राजे के वानिज्जे कर महकमा द्वारा जारी कर दिये गया है बिहारी बत्रे स्पेसर में आज हम बात करेंगे छवी पांडे के बारे में छवी एक भारती टेलिविजन अभिनेत्री और गायक है इनका जन्म आज के इदिन हुआ था ये स्टार प्लस के धारवाहिक तेरी मेरी लव स्टोरी में स्मिता के किरदार में नजर आई थी जी टीवी के धारवाहिक बंधन में ये रिया का करदार ने भाच चुकी है इन टीवी सीरियल्स के लावेगी अनुपमा एक बुंदस्क ये है आस्तिकी सिलसिला प्यार का काल भैरव रहस से आदी में भी नजर आ चुकी है बिहार के इंजलों में जल्द शुरू होगा बाइपास का निर्मान कारे पत्ध निर्मान विभाग ने बिहार में सुलब संपर की योजना के तहट 25 योजनाओं के लिए 676.27 करों रुपए की प्रस्तास्तिक मंजूरी दी है इसमें 5 बाइपास का निर्मान 127.72 करों रुपए की अनुमानित लागत से किया जाएगा इन बाइपास का निर्मान जल्द ही बेगु सराय कैमूर और कटिहार जिले में शुरू होगा फिलहाले से बनाने के लिए जमीन अदी गरहन और अने प्रक्रिया शुरू किये जाएंगे इन बाइपास का निर्मान कारे इसी साल शुरू होनी की संभाव न है और अगले साल तक इसका निर्मान कारे पूरा हो जाएगा इसके लावे जिन योजनाओं को विभागी मंजूरी मिली है उन्हीं योजनाओं में सरकों की मरंमत और छोटी लंबाई में सरकों का निर्मान सामिन है बिहार के नदियों के जलस्तर में दिख रही उतार चरहाव के स्थिति, बिहार के नदियों के जलस्तर में अभी भी उतार चरहाव देखने को मिल रहा है, कई नदियों के किनारे बसे शेत्र में बार के स्थिति तो कुछ जगों पर कटाब के स्थिति देखने को मिल नहीं है, इसी क्रम में वीरपूर के कोसी बराज के उनिस फाटकों को खोला गया है मंगलवार को कोसी नदी का जलस्तर भी बरहा दिखा वहीं बुधवार को ये घरते क्रम में दर्ज किया गया बुधवार को 12 बजे कोसी के बरहा शेत्र में घरते क्रम में एक लाख दो हजार तीन सो परचाज की उसे पानी रिकॉर्ड किया गया। STT 2024 के पेपर 2 का जारी हुआ आंसर की बीते दिन बिहार बोड माधमिक सिक्षक पातरता परिक्षा यानि STT 2024 के पेपर 2 की आंसर की जारी कर दी गई है। वेबसाइड https//secondary.biharboardonline.com पर आंसर की के साथ रिस्पॉंस सीट अप्लोड कर दिये गए हैं। जो भी उमिद्वार इस परिक्षा में सामल हुए थे वे पेपर 2 की आंसर की चेक कर सकते हैं। आपती दर्ज करने के लिए मिद्वारों को 17 से 20 जुलाई तक का समय दिया गया है। अभ्यरती समीती की वेबसाइट पर नर्धारित लिंक पर आंसर में किसी तरह की कोई त्रूटी होने पर आपती दर्ज करवा सकेंगे। आपती दर्ज करवाने वालों मिद्वारों को 50 रुपए देने होंगी। फिर फाइनल आंसर की और रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। प्रदेश में सांस्कृतिक कारेकरम करने वाले संस्ता और कलाकार किये जाएगे सूची बद। प्रदेश में संवर्धन और विकास के लिए विसे साफसरों पर उत्सव महुत्सव और सांस्कृतिक कारेकरमों का आयोजन करना है। इसे कलाके शेत्र में बिहार के सर्वोत्तम प्रदेभाओं की पहचान भी हो सकेगी। जिन संस्ता और कलाकारों का चैन होगा उन्हें मान दे भी दिये जाएंगे। बिहार के सभी जिला पदाधिकारियों को सक्षा बिभाग से मिलेगे नर्देश। प्रविसोत्सव विसेस नामंकन अभियान का मौप अभियान चलाया जाए। टोले के महादलित, दलित और अल्प संक्याक अतिपिछरा वर्ग के 6-14 वर्ष के बचों का नामंकन विद्याले में सुनिस्त करवाए। इसके लावे विद्याले में सभी बचों के आधार संक्या सुनिस्त कराए जाए। जिन बच्चों के अभी तक आधार नहीं बने हैं, उन्हें चिनहित किया जाए, कैम्प लगा कर इन बच्चों का आधार कार बनवाया जाए। बिहार पैटन में आज हम बात करेंगे रोहतास गर किला के बारे में रोहतास गर या रोहतास दुर्ग बिहार के रोहतास जिले में स्थित एक प्राचीन दुर्ग है ये भारत के सबसे प्राचीन दुर्गों में सेख है जो बिहार की रोहतास जिला मुख्याले सासा राम से लगभग पचपन और डेहरी ओन सोन से 43 किलो मीटर की दूरी पर सोन नदी के बहाव वाली दिसा में पहारी परिस्थित है ये समुंदर तल से 500 मीटर उचा है रोहतास गर का किला काफी भव्य नजर आता है इसमें कुल 83 दर्वाजे है जिन में मुख्य चार घोरा घाट राज घाट कठोतिया घाट वा मेरा घाट है प्रवेस द्वार पर निर्मित हाथी दर्वाजों की बुर्ज दिवारों पर पें अंतिम तारीक से पहले ITR फाइल नहीं किया तो देना पर सकता है जुर्माना ITR फाइल करने की आखरी तारीक 31 दुलाई है यदि आप इन अंतिम तारीक से पहले अपनी ITR फाइल नहीं करते हैं तो आपको जुर्माना देना पर सकता है मालूमों कि ITR वहीं लोग फाइल करत से जादा करेंट अकाउंट में पैसे जमा हो या 50 लाख रुपे से जादा बचत खाते में पैसे जमा हो यदि आप अपनी आई टीर फाइल करने के योगे हैं और बावजुद इसके आप अंतिन तारिक से पहले ऐसा नहीं करते हैं तो आपके घर पर नोटिस आ सकती है और हर म बनाए गए जूतों की चर्चा भी राष्ट्रे ही नहीं अंतर राष्टे बाजारों में भी होने लगी है बिहार के हाज़िपूर में बनाए गए जूतों को रूसी सैनिक भी पहन नहीं है ये जूता प्राइबेट लिम्टेड कंपनी कमटेंस एक्सपोर्ट हलके तो हैं, साथ में फिसलने वाले भी नहीं है, इसके साथ ही ये माइनस 40 डिग्री तापमान में भी थंडे मौसम को जहिलने में कारगर है, जूतों के इस कंपनी के वज़ा से लोगों को रोजगार भी मिल लहा है, इस कंपनी का रेविन्यू करीब 100 करोर रुपए है, करनाटक में नौकरी की तलास में जाने वाले युवाओं को लग सकता है बरा जटका, बिहार से कई लोग नौकरी और रोजगार की तलास में दूसरे राज्य और महानगरों की तरफ अपना रुख करते हैं, नेकिन इसी बीच बिहार और यूपी के वैसे लोग जो नौकरी औ डी कैटेगरी की नौकरीयों में अस्थानिये यानि करनाटक की लोगों को ही 100 फीजदी का रक्षन दिया जाएगा, हालांकि इस बिल में ये भी स्ताफ कर दिया गया है कि यहां अस्थानिये में वही लोग आएंगे जिनका जन्म करनाटक में हुआ हो, 15 साल से राजे में र कर्मचारी धरना देंगे, बिहार राज विस्व विद्याले और महा विद्याले कर्मचारी संग का आरोप है कि काररत और अवकास प्राप्त कर्मचारियों के वेतन और पेंसन में कटौती हुई है, जिसके विरोध में ये धरना देंगे, यहां भी ये आरोप लगा है कि मह विध्याले के सक्षकेतर कर्मचारियों का पक्ष भी नहीं सुना जा रहा है यहां तक कि 10 से 15 वर्ड से पहले जिनकी प्रणती हुई है उन्हें भी तृतिये वर्ग से चतूत वर्ग में काम करते हुए वितन सत्यापन कर दिया गया है जबकि पद सत्यापन विस विध्याले क चुछ अब इसे है इसीके विरोध में आंदोलन होगा नतिक बिहार में थमा बारिस का दौर बिहार में अचानक बारिस का दौर थम चुका है और मॉनसून अब मध्य भारत की तरफ बढ़ने लगा है एक बार फिर से बिहार में लोगों को गर्मी सताने लगी है आने वाले तीन से चार दिनों तक बारिस की कोई खास उमीद नहीं है हालांकि हरके बारिस की संभावना प्रदेश में कुछ जगों पर जटाई गई है आज प्रदेश में कुछ जगों पर अधिकतम तापमान 34-36 डिग्री तो कुछ जगों पर 36-38 डिग्री रहने की संभावना है उन्हें अपने गारी को पंजगरित करने में कई परिशानिया होती है लेकिन अब लोगों के इस और सुविधा को देखते वे किंद्र सरकार ने भारत सीरीज नंबर प्लेट पेस किया है ये नंबर प्लेट जिस भी गारी पर लगी होगी वो पूरे भारत में मानने माना जाएगा इस बीएच नंबर प्लेट पर सबसे पहले 21, 22 या 23 जैसे अंक लिखे होते हैं बीएच भारत को इंगित करता है इसका लाव उनी लोगों को मिलता है जो सरकारी करमचारी है और उनका ट्रांसपर दूसरी राजों में किया जाता है नीजी कंपनी के कर्मचारी भी इसका लाब ले सकते हैं जो ओफिस के काम से दूसरी राजों में जिनका आना जाना लगा रहता है हाला कि इन्हें कुछ दस्तावेजों की जरूरत परेगी फरजी खबर फैलाकर बिहार के कई खिलारियों से करोरों रुपए की हुई वसूली बिहार के खिलारियों से कई कुछ जाल साजों ने फरजी खबर फैलाकर करोरों की वसूली की है दरसल 15 जून से पटना के उर्जा स्टेडियम में इन जाल साजों ने बिहार क्रिकेट लीग के आयोजन की फरजी ख़बर फैलाई थी बिहार क्रिकेट असोसेशन के फरजी लेटर हैड और सचीव जियाओल आर फीन के फरजी हस्ताक्षवर का इस्तिमार इन जाल साजों द्वारा किया गया था इस फरजी लेटर में लिखा था कि BCN जन सेवा फाउंडेशन को एक अप्रज से 30 जून के बीच बिहार क्रिकेट लीग कराने के लिए अधिकरित किया है बिहार में आज BJP के कई बरे नेताओं का कारे समीती की बैठक के लिए होगा महा जुटान बिहार में आज BJP पार्टी के कई कारे करता और बरे नेता आज पटना के SKM हॉल में प्रदेश कारे समीती की बैठक करेंगे ये बैठक भाजपा प्रदेश अध्यक्ष और उपमुखे मंत्री समराथ चौधरी की अध्यक्सता में होने वाली है इस बैठक का सुभारंब केंद्री क्रिसी और किसान कल्यान मंत्री सिवराज सिंग चौहान करेंगे इस बैठक में केंद्र और राजे सरकार में सम्मिलित भाच्पा के सभी मंत्री सांसद, पूर्व सांसद, सभी विधायक, पूर्व विधायक, सभी जिला अध्यक्ष, पूर्व जिला अध्यक्ष, मंडला अध्यक्ष के साथ प्रदेश कारे समेदी के सदस्रे सामिल होंगी अपने पिता को खोने के बाद मुके सहनी ने जताया तो अपने पिता को इस तरह से खोने के बाद मुके सहनी काफी दुखी है मीरिया से बात चीत के दौरान उन्होंने कहा है कि पिता जी से यहां 10 दिन पहले आकर मिले थे उनके कान और घुटने में दर्द था उन्होंने ये भी साफ किया कि राजनेतिक विवाद में पिता जी की जान नहीं गई है मेरी किसी से राजनेतिक उस्मनी नहीं थी तो पिता जी से कैसे हो सकती है वे यहां अकेली रहते थे अपने हिसाब से जीवन जीते थे हम तो कई बार बोले थे कि मेरे साथ मुंबई या पटना रही है नेकिन पिता जी को गाउं ही पसंद है जन सुराज के संपर्क में रहने वाले कई राज़त नेताओं को किया गया निलंबित अभी हाल में ही ये चर्चा थी कि राज़त के कई नेता जन सुराज पार्टी के संपर्क में है राज़त से जन सुराज के संपर्क में रहने वाले लोगों को राज़त नेता जगदानंद सिंग ने भी चेताम ने दी थी अब इस मामले को राज़त सुप्रीमो लालो प्रसाद यादव ने भी गंभीरता सरिया है और पार्टी के 5 नेताओं को 5 साल के लिए निलंबित कर दिया है जो लोग पार्टी से निलंबित किये गए हैं उन पर पार्टी की छवी को धुबिल करने का आरोप लगा है इसमें प पार्टी में रहते वे उक्त लोगों ने जन्द सुराद पार्टी के सदस्रता ली है 20 मार्च को पूरे बिहार में महागडबंदन निकालेगी आक्रोस मार्च वीते दिन राज़त कारियाले में महागडबंदन के दलों की बैठक हुई राज़त प्रदेश अध्यक्स जग इंग्रिस, माले और वी आईपी सभी दलों के नेता इस मार्च में सामिल रहेंगे आपको बता दे कि विपक्षी नेता बिहार में बढ़ रहे अपराद और भ्रष्टा चार की मामले में गया आक्रोस मार्च निकालेंगे ICC की ताजा रैंकिंग में सुब्मन गिल और यससवी जैसवाल को हुआ फाइदा बीते दिन इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसल यानि ICC ने अपने ताजा रैंकिंग जारी की है इस रैंकिंग में यससवी जैसवाल और सुबमन गिल को उची रैंकिंग प्राप्त हुई है दोनों खिलारियों ने जिंबावे के खिलाफ T20 सिरीज में अच्छा प्रदर्सन किया था T20 नंबर वन बले बाज में ट्रेविस हैड और दूसरे अस्थान पर सुर्य कुमार यादव का नाम सामिल कई कारणों से दर्जह भारत के थेहास में आज की तारिक आज के दिन वर्श 1927 में भारतिय स्वाध हिंता अधिनियम को साहिस फिक्रिती मिली थी आज के दिन वर्श न्यूसरसी में भारत में निर्मित अपकरा प्रशेपन बहान SLB 3 से रोहिनी अपकरा को खक्षा में भेजा गया था और टेलिविजन से पहला रंगीन प्रसारन मदरास में किया गया था आज के दिन वर्श 2002 में डॉक्टर एपी जी अब्दुल कलाम देश के बार भी राश्ट पती चुने गया थे आज के दिन वर्श 2003 में वाई बेनु गोपाल रेडी डिजर्व बैंक के नए कवर्नर बने थे आज के दिन वर्श 2007 में भारत पाकिस्तान और मैकसिकोन में हरित क्रांथी के जनक कहे जाने वाले विश्प प्रस्त अमेरिकी क्रेसिव एग्यानिक नार्मन बोडलोक को कौंगरिसनल गुल्ड मेडल से सम्मानित किया गया था आज के दिन वर्स दोज़राट में भारते मुल्के सलमान डुस्ती ने प्रमोशन तूर के दोरान संदावन मिनट में एक हजार पुस्तकों पर हस्ताक्षर करने का रिकॉर्ड बनाया था आज के वाइरल खबर में हम बात करेंगे 500 रुपए के नोट को लेकर वाइरल हो रहे है इस खबर के बारे में सोसल मीडिया पर एक खबर वाइरल हो रही है जिसमें कहा जा रहा है कि 500 रुपए के नोट पर अगर स्टार सिंबल है तो ये नोट नकली है कई लोगों को इस तरह के नोट बाजारों में मिले हैं, अगर आपको भी मिलते हैं तो अलर्ट रहें और समय रहते इसे तुरंत वापस कर दे, लेकिन आपको बता दे कि ये खबर पूरी तरह से फर्जी है, स्टार्ट चेनवाली के पांसो के नोट 2016 है प्रचलन में है, इसलिए इस तरह की खबरों पर विश्वास करने से बचे, पी आईबी फैक्ट चेक ने भी इस खबर को फर्जी बताया है, इस सस्ते रीचार्ट प्लैन से OTT पर आप देख सकेंगे अपनी फेवरेट मुवी और सिरीज, यदि आप घर बैठे ही अपनी कई कोई फेवरेट मुवी या वेब सिरीज देखना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको OTT प्लैटफॉर्म का सब्स्क्रिप्शन लेना जरूरी होता है, इसके लिए हमें ना जाने कितने रुपए खर्च करने पड़ते हैं, लेकिन आपको बता दे कि जियो एयर टेल और वोड़ा फ्रो आईडिया जैसी कंपनी अपने यूजर को फ्री OTT सिवा दे रही है, इन यूजर्स को OTT सिवाओं की ये सुवधा 200 रुपए से भी कम पैसों में मिल रहे हैं, यदि आप 175 रुपए का रिचार्ज जियो पर करवाते हैं, तो ये आपको 28 दिन की वैलिडिटी के साथ 10 GB डेटा ओफर करता है, यहां रिचार्ज के बाद आप सोनी लाइव, जिफाइफ, जियो सिनेमा प्रीमियम, लाइन गेट प्ले और डिसकवरी जैसे 12 OTT एप सामिल है, जिससे देख सकते हैं, ध्यान अखेस, रिचार्ज में आपको कॉलिंग ये SMS की सुवधा नहीं मिलती है, हम प्रज़े दिन आप से 5 ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उस सवाल है, हाली में हमारा सम्विधान, हमारा सम्मान पर दूसरा स्वेत्रिय कारिकरम कहा है उजद किया जाएगा, आप सने हैं, मुंबई, आप सन भी है, नई दिल्ली, आप सन सी है, परियाग राज, आप सन भी है, कॉलकाता, इसका सहीं तरह परियाग राज, हाली में आई यूएन के रिपोर्ट के अनुसार कि इस देश की जनसंख्या आगले अर्थिस वर्सों में घटने लगेगी आप्शन ने है रूस, आप्शन भी है कनाड़ा, आप्शन सी है भारत, आप्शन भी है अमेरिका, इसका सही उतर है भारत आप्शन भी है बिहार, आप्शन भी है अनुसार कि इसका सही उतर है भारत निम्र में किस प्रदेश से बिहार के सीमाय नहीं लगती हैं? साथ सषी कुमार यादव अवतीख खान सजीव कुमार रंजीत मिस्रा इसके साथ ही बरते आज के सवाल क्यों राध का सवाल है आपके शेत्र में रोजगार का सबसे बरिया माध्यम क्या है हमें comment में लिक कर जरूर बताएं आज के लिए इतना ही बिहार के तमाम खबरों के सा बने दहने के लिए देखते हैं बिहारी नियूद और साथ ही अगर आप यूरोब से देखनान तो चनल को लाइक करना और सब्सक्राइब अगर आप फेस्बूक से देखनान तो पेच को फॉलो करना ना भूले धन्यवाद